फाइनली सैमसंग के एक और मोबाइल फ़ोन में अब आपको वन you I six का अपडेट देखने के लिए मिलता है, वो भी एंड्रॉयड फोर्टीन के साथ, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो Samsung Galaxy M thirteen mobile phone के अंदर आपको ये अपडेट देखने के लिए मिलता है। लेकिन उससे बड़ी बात यह है कि सैमसंग गैलेक्सी एम थर्टी जो है वो फोर जी मोबाइल फ़ोन है, मतलब अभी तक फाइव जी मोबाइल फ़ोन में कंप्लीट अपडेट नहीं आ पाए। लेकिन सैमसंग ये भी कंसीडर कर रहा है कि जो फोर जी ऑडियंस है उसे ज़्यादा डिस्टर्बेंस ना हो कि वन you I six ना मिले अपडेट तो कभी मूव ऑन होने की सोच रहे हो तो फोर जी मोबाइल फ़ोन भी इंडिया में बेचने, तो फाइनली आपको वन you I six का अपडेट देखने के लिए मिल जाता है। It's really good कहेंगे कि जिस तरीके से सैमसंग अपने कस्टमर्स का ध्यान रख रहा है। टोटल साइज ऑफ अपडेट जो है वो आपको सोलह सौ साठ एम बी का देखने के लिए मिल जाता है, जो कि मतलब जी बी में कन्वर्ट करें तो around one point seven G B के करीब देखने के लिए मिलता है। मेन फोकस एप्लीकेशन जो किया गया है, क्योंकि यहाँ पे दिक्कत यह है कि Samsung four G mobile phone में और पुराने वेरिएंट में अपडेट दे रहा है तो वहाँ पे लिमिटेड ही अपडेट आपको देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि मेन फोकस एप्लीकेशन जो है वो आपको सैमसंग ग्लोबल गोल्स देखने के लिए मिल जाती है, सैमसंग नोट्स देखने के लिए मिल जाती है, सैमसंग मेंबर्स एप्लीकेशन देखने के लिए मिल जाती है और कैलकुलेटर पर मेनली फोकस किया है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको यूआई में कुछ बड़ा चेंज देखने के लिए मिलेगा, फुल्ली कुछ न्यू लुक आपको सैमसंग गैलेक्सी यूआई के अंदर देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि ये वन यूआई का ही मेन अपडेट सैमसंग का है, जो कि सिक्स सीरीज में आपको देखने के लिए मिलेगा एंड्रॉयड फोर्टीन के साथ। और बात करी जाए तो हर छोटे से छोटे अपडेट पे हमारी निगाह है। जैसे किसी भी सैमसंग के मोबाइल में न्यू अपडेट आएगा उस पर पूरी तरीके से हमने अपनी निगाह गाड़ रखी है। जैसे ही कुछ अपडेट आती है तो वो आपके किसी भी मोबाइल फ़ोन की हो तो उसकी घबराने की ज़रूरत नहीं है कि कोई से भी मोबाइल में किसी भी तरीके की अपडेट आएगी तो वो आपको तुरंत वीडियो मिल जाएगी। उसके लिए बस एक छोटा सा काम जरूर कीजिएगा, जैसे ही कोई नई अपडेट या वन you I six की अपडेट आपके मोबाइल के लिए आती है तुरंत ही हम ले आएंगे, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडियन वेरिएंट्स के लिए ही हम जो भी अपडेट आती है वो लेके आते हैं। ये वीडियो आपको अच्छी लगे रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।